नेहा की इविक्षिन का डर सताया प्रतीक को प्रतीक रोए फूट फूट कर जी हाँ बीते राद बिग बॉस द्वारा दिये गए नॉमिनेशन टास्क में नेहा और प्रतीक के जिद के कारण बिग बॉस को टास्क करना पड़ा रद और इसके लिए घरवालों को भुगतनी पड़ी सजा नॉमिनेट हुए सदस्य फिर हुए घर से बेघर होने के लिए नॉमिनेट अब बिग बॉस के इस अनॉंस्ट के बाद उडगए घरवालों के होश क्योंकि नेहा प्रतीक के जिद के कारण बाकी कंटेस्टिन को करना पड़ेगा सफर नॉमिनेट हुए सदस्य दिव्या मूज समिता प्रतीक और नेहा के उपर लटकेगी इविक्षन की तलवार अब कहीं न कहीं प्रतीक को इस बात का डर सताने लगा कि कहीं इस हफ्ते नेहा ना हो जाए घर से बेघर या फिर प्रतीक को सता रहा है अपने इविक्षन का डर जिससे प्रतीक तास्क रद होते ही खुद को कंट्रोल नहीं कर पाए घर में चीजे इधर उधर करते नसराए पूरी तरह से बॉकला गये और उन्हें शांत कराने की कोशिश किया तो गया लेकिन नामूम्किन हो गई सारी लोगों की कोशिश जिस तोरा नहा प्रतीक को शांत कराने की कोशिश तो करती है लेकिन प्रतीक खुद को समभाल नहीं प रो क्यों रहे हैं दोस्तों के खिलाफ जाने पर या फिर नेहा को नौमिनेशन से सेफ ना कर पाने पर वल आपको क्या लगता है कि प्रतीख किस वज़े से रो रहे हैं कमेंट कर हमें जरूर बताए और इसी तरह की लेटिस्ट अबडेट और न्यूस के लिए हमारे चैनल केबल आइकन को प्रस करें देखते रहे हमारे चैनल को और इस वीडियो को लाइक शेर और चैनल को सबस्क्राइब करना बिलकुल ना भूले